नमस्कार, फागून मास के शुकल पक्ष की आमलकी एकदशी का वरत करने से 1000 गोदान के बराबर पुन्य फल की प्राप्ती होती है सभी पापों का नाश होता है और मोक्ष की प्राप्ती होती है आज मैं आपको आमलकी एकदशी की कथा सुनाने जारी हूं कथा सुनने से पहले हाथ में तिल और फूल ले ले और कथा सुनने के बाद भगवान को प्रणाम करते हुए उनके आगे छोड़ दें तो चलिए मन में भगवान का ध्यान करते हुए कथा का आनंद लेते हैं 88,000 रिशियों को संबोधित करते हुए सूच जी ने कहा हे विप्रो प्राचीन काल की बात है महान राजा मनधाता ने वशिष्ट जी से पूछा हे वशिष्ट जी यदि आम मुझ पर प्रसन है तो ऐसे व्रत का विधान बताने की कृपा करें जिससे मेरा कल्यान हो महरिशी वशिष्ट बोले की हे राजन सब व्रतों में उत्तम और अंत में मौक्ष देने वाले आमलकी एकदशी के व्रत का मैं वर्नन करता हूँ यह एकदशी फागुन मास के शुकल पक्ष में होती है इस व्रत के करने से समस्ट पाप नश्ट हो जाते हैं इस व्रत का फल एक हजार गोदान के फल के बराबर होता है अब मैं आपसे एक पुरानिक कथा कहता हूँ आप ध्यान पूर्वक सुनिये एक वैदिश नाम का नगर था जिसमें ब्रामन, शत्रिय, वैश्य और शुद्र चारो वर्ण आनन से रहते थे उस नगर में सदय वेद ध्वनी गुंजा करती थी पापी, दुराचारी तथा नास्तिक, उस नगर में कोई नहीं था, उस नगर में चैतरत नाम का चंदरवन्शी राजा राज्य करता था, वह अत्यंद विद्वान तथा धर्मी था, उस नगर में कोई भी व्यक्ति दरिद्रवे कंजूस नहीं था, उस राज्य के सभी लोग विश्नु भग थे, वहा फागुन मास के शुकल पक्ष की आमलकी एकदशी आई उस दिन राजा प्रजा तथा बाल विद सबने हर्ष पूर्वक वरत किया राजा ने अपनी प्रजा के साथ मंदिर में जाकर कलस थापित करके धूप, दीप, नवैद्य, पंच, रतन, आदि से धात्री यानी आमले का पूजन करने लगे और इस प्रकार स्तूती करने लगे हे धात्री, आप ब्रह्म सवरूपा हैं, आप ब्रह्मा जी द्वारा उद्पन हो और सभी पापों को नश्ट करने वाली हैं, आपको नमस्कार है, आप मेरा अरगय स्विकार करो, आप श्री रामचंदर जी के द्वारा सम्मानित हैं, मैं आपसे प्रातना करता हूँ, मेरे सभी पापों का नाश करो उस मंदिर में सब ने रात्री को जागरन किया रात के समय वहां एक बहेलिया आया जो अत्यंत पापी और दुराचारी था वह अपने कुटुम का पालन जीव हत्या करके किया करता था भूक और प्यास से अत्यंत व्याकुल वह भहेलिया इस जागरन को देखने के लिए मंदिर के एक कोने में बैठ गया विश्णु भगवान तथा एकदशी महात्मया की कथा सुनने लगा इस प्रकार अन्य मनुश्यों की भांती उसने भी सारी रात जाक कर बिता दी प्रातेकाल होते ही सब लोग अपने घर चले गए तो बहेलिया भी अपने घर चला गया घर जाकर उसने भोजन किया उस समय बीदने के पश्चात उस बहेलिये की मृत्यु हो गई मगर उस आमलकी एकदशी के व्रत तथा जागरन से उसने राजा विदूरत के घर जनम लिया और उसका नाम वसूरत रखा गया युवा होने पर वे चतुरंगनी सेना के सहत तथा धन धानय से युक्त होकर दस हजार ग्रामों का पालन करने लगा वे तेज में सूर्य के समान कांती में चंदर्मा के समान वीरता में भगवान विश्नु के समान और शमा में पृत्वी के समान था वह अत्यन धार्मिक, सत्यवादी, करम वीर और विश्नु भग्त था वह प्रजा का समान भाव से पालन करता था दान देना उसका नित्य करतव्या था एक दिन राजा शिकार खेलने के लिए गया दैव योग से वह मार्ग भूल गया और दिशा ग्यान ना रहने के कारण उसी वन में एक व्रिक्ष के नीचे सो गया थोड़ी देर बाद पहाड़ी डाकू वहां आ गए और राजा को अकेला देखकर मारो मारो शब्द करते हुए राजा की और दोड़े डाकू कहने लगे की इसी दुष्ट राजा ने हमारे माता पिता पुत्र पोत्र आदी अनेक सबंदियों को मारा है तथा देश से निकाल दिया है अते इसको अवश मारना चाहिए ऐसा कहकर वे डाकू उस राजा को मारने दोड़े और अनेक परकार के अस्तर शेस्तर उसके उपर फिंके वे सब अस्तर शेस्तर राजा के शरीर पर गिरते ही नश्ट हो जाते और उनका वार पुष्प के वार के समान परतीत होता अब उन डाकूं के अस्तर शेस्तर उल्टा उनी पर परहार करने लगे जिससे वे मुर्चित होकर गिरने लगे उसी समय राजा के शरीर से एक दिव्या इस्तरी उत्पन हुई वह इस्तरी अत्यन सुंदर होते हुए भी उसकी भ्रिकुटी टेडी थी उसकी आँखों से ला लाल अगनी निकल रही थी जिससे वे दूसरे काल के समान परतीत होती थी उसने देखते ही देखते उन सभी डाकूं का नाश कर दिया जब राजा सोकर उठा तो उसने डाकूं को मरा हुआ देखकर कहा कि इन शत्रों को किसने मारा है इस वन में मेरा कौन हितेशी रहता है व पुन तेरी सहायता कर सकता है इस आकाशवानी को सुन राजा ने भगवान विश्नु को समांड कर उन्हें प्रणाम किया फिर अपने नगर को वापिस आ गया और सुक पूर्वक राजय करने लगा महरिशी वशिष्ट बोले की हे राजन यह आमलकी एकदशी के वरत का परभाव था जो मनुश्य इस आमलकी एकदशी का वरत करते हैं वे परतेक कार्या में सफल होते हैं और अंत में विश्नु लोग को जाते हैं कथा का सार है कि भगवान श्री हरी की शक्ति हमारे सभी कश्टों को हरती है यह मनुश्य की ही नहीं अपितु देवताओं की रक्षा में भी पूरंत्य स्मर्थ है इस शक्ति के बल से भगवान विश्नु ने मदु कैटब नाम के राक्षसों का संहार किया था इसी शक्ति से उत्पन्ना एकदशी बनकर मुर नामक असूर का वद करके देवताओं के कश्ट को हरकर उने सुखी किया था आईए मिलकर बोलते हैं भगवान विश्नु का ये मंत्र शांतकारं भुजग शैनं पदम नाभं सुरेशं विश्वधारं गगन सदुर्षं मेग वर्नं शुभांगं लक्ष्मी कांतं कमल नैनं योगी भीर दे आन गम्यं वंदे विश्नु भव भैहरं सर्व लोकेक नाथं